महासमुंद जिले से बसना विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है Sampat Agarwal जी को। हमारे साथ Sampat Agarwal जी हैं, आइए हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं। जी सर, आपको टिकट मिली है, क्या कहना चाहेंगे?
विश्व की सबसे बड़ी लोकतांत्रिक पार्टी भारतीय जनता पार्टी ने मुझे टिकट दिया है, इस लायक समझा है, तो सबसे पहले मैं पार्टी को धन्यवाद करता हूं। और उसके बाद में यहाँ क्षेत्र की जनता जिन्हों जिनके आशीर्वाद से मुझे टिकट मिली है, वो जनता का धन्यवाद करता हूँ।
बसना विधानसभा में देखने को यह मिला है कि काफ़ी लंबे समय से प्रयासरत थे Sampat Agarwal जी, आज इन्हें सफलता भी मिली है। आइए हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि जी आपकी रणनीति क्या होगी चुनाव में।
बसना विधानसभा को मैं अपना परिवार मानता हूं और दो सौ छियासी पोलिंग बूथ, तीन सौ इक्यावन गांव हैं, सब में मूलभूत समस्याएं भरी पड़ी हैं, क्योंकि विगत पाँच साल में कांग्रेस के शासन ने कुछ भी विकास कार्य नहीं किया है, सब ठप पड़ा हुआ है। सड़क की हालत जर्जर है, स्कूल की स्वास्थ्य सेवाएं, पानी, बिजली, तो सबसे पहले तो ये मूलभूत समस्याओं का समाधान करना पड़ेगा। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी का जो घोषणा पत्र आएगा उसको जो हमारे भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो बनने जा रही है वो लागू करेंगे। उसके साथ में हम यहाँ उस उन योजनाओं का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ यहाँ की जनता को दिलाने का प्रयास करूँगा।
पार्टी में कुछ लोग नाराज हैं, इन्हें आप कैसे टैकल करेंगे और रणनीति क्या होगी आपकी?
भारतीय जनता पार्टी एक परिवार है और परिवार के अंदर में और सबको अपना हक मांगने का अधिकार रहता है। उन्होंने मांगा, किसी एक को पार्टी ने अपना दिया, उसके बाद में हम लोग सब एक हैं, एकजुट होके ही लड़ रहे हैं, किसी को कोई गिला शिकवा नहीं है। और मेरे को भी नहीं मिल के किसी और को मिलती, वो भी मेरे से भी योग्य योग्य लोग थे, तो भी मेरे को कोई गिला शिकवा नहीं होता।
तो ये थे Sampat Agarwal जी, बसना विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी, जो यह मान रहे हैं कि पार्टी प्रमुख होती है और टिकट का मांग सभी कर सकता है। पार्टी में टिकट मिलने के बाद सभी एक परिवार के सदस्य हैं, सब मिलजुल कर काम करेंगे और अपनी जीत सुनिश्चित मान रहे हैं। धनंजय त्रिपाठी, IBC24 Mahasamund.